Welcome to my YouTube channel और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि Napier's बोन क्या होता है। एक इंग्लिश मैथमेटिशियन थे जिनका नाम था जॉन नेपियर। इन्होंने एक मैकेनिकल डिवाइस बनाया मल्टीप्लिकेशन को आसान बनाने के लिए 1617 एडी में, और इस डिवाइस का नाम पड़ा Napier's बोन। ये जो Napier's बोन जो डिवाइस है ये मैनुअली ऑपरेटेड कैलकुलेटिंग डिवाइस है जिसको कि जॉन नेपियर के द्वारा बनाया गया था। और जॉन नेपियर मर्चिस्टोन के थे। मर्चिस्टोन जो है स्कॉटलैंड में है और इन्होंने इस डिवाइस को बनाया था प्रोडक्ट के लिए और कोशिएंट ऑफ नंबर का कैलकुलेशन को परफॉर्म करने के लिए। और इस डिवाइस में एक मेथड का प्रयोग किया गया था जो कि लैटिस मल्टीप्लिकेशन पे बेस्ड था और इन्होंने इसका नाम रखा रैप्डोलॉजी। और ये जो डिवाइस है कुछ इस तरह का दिखता है।